दोईवाला के बढ़कोट गाउं में 40 साल के बाद ग्रामिनों को लगभग 4 करोड की लागत वाली सड़के मिलने जा रही हैं जिसको लेकर ग्रामिनों ने उतराखंड सरकार और ग्राम प्रधान का अभार चताया है बताने कि डोईवाला विधान सभा अंतरगत बढकोट गाउं के लोग पिछले 40 सालों से सड़क बनाए जाने की मांग कर रहे थे और इसी मांग को लेकर ग्रामिनों द्वारा धन्ना प्रधर्शन भी दिया गया था वहीं जब ग्रामेंट सड़क बनाए जाने की मांग पर डटे रहे तो शासन प्रशासन द्वारा सड़क मार्ग का निर्मान का रेश्रू कर दिया गया दोईबाला से समध आता जाविर हुसाइन की रिपोर्ट सड़क परदान जी करीबन 40 वर्स पहले वनी तो अब यह रोड क्या है कि सभी लोगों के मिल जूल के परियास किया सभी इस चाहिए पर दर्न बे भी बैठे लो विदायक जी आयते हमारे माननी विदायक जी ने आस्वसन दियाता कि इस रोड का काम सेगरी शुरू होगा तो अब यह है कि इस रोड का काम सुरू हो गया तो हम इसमें क्या है कि उतरागन सरकार को भी अपना इसका बहुत बहुत अफ्मारी जो मांगती क्राम सुवा घ्राम सुवा किया हमारी जो मांगती उस मांग को पुरा किया कर भी इस सदो को बनने से काफी लोगों को फ्यादयमें लगे स्थ 2 का यदॉर जो है गिर गया थे उबढ खावर ठी चोटीस हो ग्ई देलों और इसके लिए यह के घ्रम और यहां पर काफी आवाद ही है और यह सभी लोग जो है बहुत परिशान है अराजीन लोगो जो है इस चीसे कुछ उम्मी जगी है अराजी आपे जो है बताचा अरदसन जो है